राजधानी की ट्रैफिक व्यवस्था भगवान भरोसे है, ऐसा हम कहें तो यह गलत नहीं होगा, क्योंकि सड़क पर एंबुलेंस की सायरन बजती रही और उसमें गर्भ महिला गर्भवती महिला प्रसव वेदना से कराती रही, लेकिन जाम हटाने वाला कोई नहीं था। कांटाटोली में तैनात ट्रैफिक के जवानों में भी जाम हटाने की क्षमता नहीं थी, क्योंकि काफ़ी बुरी तरीके से जाम लगा हुआ था। जाम नहीं हटने की वजह से महिला ने रास्ते में ही बच्चे को जन्म दे दिया, जिसके बाद एंबुलेंस चालक ने सूझबूझ दिखाते हुए नज़दीक के सदर अस्पताल लेकर पहुंचा, जहां पर महिला को एडमिट करने में अस्पताल कर्मचारियों के द्वारा लगभग आधा घंटा लग गया। संयोग वक्त उसी समय रांची के डीसी भी निरीक्षण करने अस्पताल में पहुंचे थे, जिस वजह से कर्मचारी तुरंत रेस हुए और महिला को डॉक्टरों की निगरानी में इलाज की गई, जिसके बाद महिला की स्थिति फिलहाल ठीक है। मिली जानकारी के अनुसार जच्चा बच्चा दोनों स्वस्थ हैं। एंबुलेंस चालक ने बताया कि इस तरह के मामले सदर अस्पताल में आए दिन देखने को मिलते हैं। यदि आज अधिकारी मौके पर मौजूद नहीं रहते तो शायद कर्म अस्पताल के कर्मचारी रेस नहीं होते। यदि महिला का समय पर इलाज नहीं होता तो महिला की जान भी जा सकती थी।
ऐसे जाम की वजह से मैं के लिए यहाँ पर भी देखे जब बच्चा हो जाने के बाद में डीसी आने के बाद भी पंद्रह बीस मिनट तक इंतजार करवाए, तब कि जब इतना हिम्मत है प्रशासन का कि सब उतना बड़ा अधिकारी आने पे जब कोई व्यवस्था नहीं है तो जब नहीं रहते हैं उतना बड़ा अधिकारी या जब प्रेस वाला नहीं आते हैं तब सोचिए क्या करते होंगे ये लोग। या उसके पास इसके पास कोई आदमी नहीं आता है, मरीज का आधा घंटा लग जाता है सर, यहाँ वहाँ भगवाता है सबको। मजबूरी में हम ही लोग ड्राइवर लोग धर धुरा के अंदर कर देते हैं सर, किसी तरह ले जा सके ऐसा ही होता है सर। यहाँ पर कोई रिस्पॉन्स नहीं है, एकदम वहाँ घटिया रिस्पॉन्स होता है, इतना ख़राब होता है कि हम लोग का भी आँख में आंसू आ जाता है। हम लोग बोलते हैं क्या ज़माना आ गया बताइए, जो काम के लिए है भी वो भी काम के लिए नहीं हो पाता है।